ओम नारायण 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 नारायण। सभी मित्रों को राम राम। दोस्तों बहुत ज़्यादा लेट हो गए हम। आ, मैं तो सोच रहा था Review ही ना करूँ इस फिल्म का, पर फिर सोचा यार छोड़ देना सही नहीं रहेगा। अभी लगभग तीन महीने पूरे होने को आ गए हैं Texas Chainsaw Massacre इस फिल्म को Netflix पर रिलीज़ होकर। इस Film Series की Texas Chainsaw Massacre इस Film Series की ये नौवीं फिल्म है और इसका नाम भी सेम है जो इस फिल्म की, इस सीरीज़ की पहली फिल्म का नाम था Texas Chainsaw Massacre. पहली फिल्म में चेन और सॉ में एक स्पेस था, उसके बाद की किसी भी फिल्म में ये स्पेस नहीं दिया है और अभी इस नौवीं फिल्म में भी ये स्पेस नहीं है। आ, देखिए मैंने हॉलीवुड की बहुत सारी स्लैशर फिल्म्स देखी हुई है, हॉरर Film Series देखी हुई है कई सारी, आ, जैसे कि Nightmare on Elm Street, Friday the thirteenth, Halloween, Scream, Saw, Final Destination. इनमें से कुछ एटीज़ अस्सी के दशक की है, कुछ नब्बे के दशक की है और फाइनल डेस्टिनेशन अभी सन 2000 के बाद शायद शुरू हुई थी। आ, तो इनमें से बहुत सारी ऐसी फिल्में हैं जो मुझे बहुत बहुत पसंद है। कुछ Film Series ने हमें कुछ ऐसे लेजेंडरी, ऐसे हमेशा याद रह जाए ऐसे कुछ विलन के कैरेक्टर्स दिए हुए हैं और उन्हीं में से ऐसी ही जो स्लैशर Film Series आई हुई है उन्हीं में Texas Chainsaw Massacre ये काफ़ी प्रसिद्ध नाम है। पर यही एक वो सीरीज़ थी जो मैंने देखी हुई नहीं थी, बाकी तो लगभग सारी सीरीज़ मैंने देखी हुई है। आ, तो अभी Netflix पर फरवरी में जब ये फिल्म रिलीज़ होने वाली थी, 18 फरवरी को Netflix पर रिलीज़ हुई, उससे पहले मैं Texas Chainsaw Massacre इस, इस सीरीज़ की पुरानी फिल्में देखना चाह रहा था। मैंने काफ़ी सर्च किया पुरानी फिल्मों को, पर कहीं पर मिली नहीं। पर बाद में यूट्यूब पर मैंने चेक किया यूट्यूब पर है या नहीं, तो यूट्यूब पर किसने अपलोड की हुई थी। उन्नीस सौ चौहत्तर में आया हुआ पहला पार्ट और उसके बाद में उन्नीस सौ छियासी में आया हुआ दूसरा पार्ट, ये दोनों ही फिल्में यूट्यूब पर अवेलेबल थी तो मैंने वहीं पर देखी। उसके बाद का कोई भी पार्ट अवेलेबल नहीं था। नब्बे में, पंचानवे में दो फिल्में आई हुई है, वो भी कहीं पर अवेलेबल नहीं है। उसके बाद में 2003, 2006 में दो फिल्म्स आई, वो भी कहीं पर अवेलेबल नहीं है, किसी भी ओटीटी प्लेटफॉर्म पर नहीं है। सब जगह पर मैंने चेक कर लिया। और फिर उसके बाद में 2013 में Texas Chainsaw थ्री डी आई थी, जिसमें अलेक्जेंड्रा डॉडरियो मुख्य भूमिका में थी, और उसके बाद में फिर 2017 में लीदर फेस आई थी। ये दोनों अमेजॉन प्राइम वीडियो पर अवेलेबल है, तो वो दोनों मैंने देखी और शुरुआत की दोनों मैंने देखी हुई है। ये चार फिल्में देखी है, बाकी बीच की चार फिल्में मैंने नहीं देखी है। अब इनका क्रम क्या है वो थोड़ा सा शुरुआत में आपको मैं बता देता हूँ। उन्नीस सौ चौहत्तर में पहली फिल्म आई थी, उसका सीक्वल आया उन्नीस सौ छियासी में, उसी का थर्ड पार्ट आया, कंटिन्यू कहानी है ये, वो उन्नीस सौ नब्बे में आया और फोर्थ पार्ट आया उन्नीस सौ पंचानवे में। ये चारों ही फिल्मों की जो कहानी है वो क्रमशः है, एक के बाद एक कहानी वो कंटिन्यू करते जा रहे हैं। तो उन्नीस सौ पंचानवे की जो फिल्म थी वो इस कहानी की, ये जो कहानी चलती आ रही थी उन्नीस सौ चौहत्तर से, उसकी ये आखिरी फिल्म थी। उसके बाद 2003 में फिर से इस सीरीज़ को रिबूट किया गया नई कहानी के साथ में। उन्नीस सौ चौहत्तर की वो जो घटना थी उसे नए तरीके से 2003 की फिल्म में दिखाया था।
आ, उसका भी नाम था the Texas Chainsaw Massacre, यही नाम था। उसके बाद में 2006 में एक और फिल्म आई the Texas Chainsaw Massacre the beginning. जैसा कि नाम है तो 1974 की घटना से पाँच साल पहले उन्नीस सौ उनहत्तर की घटनाएं इसमें दिखाई है 2006 में आई हुई फिल्म, मतलब एक प्रीक्वल हम कह सकते हैं। तो ये जो सॉयर फैमिली है, जो एक नरभक्षी परिवार हम इसे कह सकते हैं, Texas के एक रूरल छोटे से गांव के एरिया में, कुछ ऐसे रूरल एरिया में वो ये परिवार रहता है और उनका एक गैस स्टेशन है वहाँ पर। वहाँ से ही लोगों को उठाते हैं और उनको फिर मार कर काट कर वगैरह खाते हैं। नरभक्षी परिवार है ये सॉयर फैमिली। तो इस सॉयर फैमिली की बिगिनिंग, शुरुआत कैसे हुई, क्या है उनकी कहानी वगैरह वगैरह, वो 2006 के समय उन्होंने डेवलप करने का प्रयास किया और वो फिल्म उतनी कुछ चल नहीं पाई। फिर उसे कैंसिल कर दिया गया। जो ये रिबूट उन्होंने 2003 में शुरू किया था उसे कैंसिल कर दिया। फिर 2013 में फिर से उन्होंने रिबूट नहीं कह सकते, 2013 में एक जो फिल्म आई अलेक्जेंडर रॉड्रिगो के साथ में, जिसका नाम था Texas Chainsaw थ्री डी, वो 1974 की फिल्म का डायरेक्ट सीक्वल है ऐसा बताया गया। तो 1974 के लगभग 40 वर्षों के बाद की कहानी 2013 की फिल्म में दिखाई थी। एक हीदर नाम का कैरेक्टर दिखाया है, अलेक्जेंडर रॉड्रिगो ने वो प्ले किया था और उसे सॉयर फैमिली का ही वंशज दिखाया है। उसकी जो नानी थी वो सॉयर फैमिली से थी और उसने ये सारी प्रॉपर्टी जो भी Texas में वो जो उनका घर था वो सारी प्रॉपर्टी उसने हीदर के नाम पर की हुई है। तो वापस वो Texas में आती है अपने कुछ मित्रों के साथ में। वहाँ आने के बाद पता चलता है कि वो जो लीदर फेस है, जो मुख्य विलन है इस पूरी कहानी का, इस Film Series का, वो अभी भी जीवित है और फिर वो सबको मारने लगता है। पर जो 2013 की फिल्म थी वो सबसे ज़्यादा क्या कहूँ प्रॉब्लमेटिक भी थी और हास्यास्पद थी। एक मिनट, क्योंकि यहाँ पर 2013 की फिल्म में लीदर फेस का जो कैरेक्टर है उसके प्रति सिंपैथी पैदा करने का प्रयास किया है। मतलब जो कैरेक्टर लिटरली जो सामने आ जाए उसको उसके हाथ में जो चेनसॉ है उससे वो काट देता है, शरीर के टुकड़े टुकड़े कर देता है और केवल वही नहीं, उसका पूरा का पूरा परिवार इसी प्रकार का है, नरभक्षी, लोगों को मारने वाला, काटने वाला, फिर वो खाते हैं उन्हें। तो ऐसा ये जो परिवार है उसके प्रति 2013 की फिल्म में सिंपैथी पैदा करने का प्रयास किया है। कैसे? अब जैसा कि मैंने कहा 1974 की कहानी के बाद की घटनाएं यहाँ पर उन्होंने दिखाई है। तो 1974 में क्या हुआ था कि एक ऐसा ही कुछ युवाओं का ग्रुप था, वो इस Texas के इस गांव में जा रहा था, गैस स्टेशन पर तक जाता है, फिर कुछ प्रॉब्लम हो जाता है वहाँ पर, रात को वो रुकते हैं और उसके बाद में रात को फिर एक एक करके ये जो सॉयर परिवार है वो इस पूरे ग्रुप को ख़त्म कर देता है। केवल एक लड़की उस समय बची थी। तो ये 1974 की फिल्म में ये घटनाएं हुई है। तो अभी 40 वर्षों के बाद में जब 2013 में ये फिल्म आती है तो उसमें ये दिखाया जाता है कि जो सॉयर परिवार था आ, उनका एक पूरा एक्सटेंडेड फैमिली दिखाई है। 1974 की फिल्म में केवल तीन भाई दिखाए थे और उनके एक पिताजी वगैरह दिखाए हैं। तो ऐसे कुछ चार लोग उन्होंने वहाँ पर जीवित दिखाए थे उस परिवार के। पर 2013 की फिल्म में उस परिवार में कई सारी महिलाएं दिखाई है। एक महिला के हाथ में छोटा सा बच्चा होता है मतलब सिंपैथी पैदा करनी थी ना सॉयर परिवार के बारे में। और फिर ये दिखाया कि ये जो बच्चे के साथ में एक महिला है, कई सारी अलग अलग महिलाएं हैं, ये पूरा परिवार है जो बस अपने को बचाना चाह रहा है, पर ये पूरा गांव आकर उस सॉयर फैमिली को जला देता है, जिंदा जला देता है। और फिर उसके बाद में लीदर फेस के बारे में भी उस पूरी फिल्म में सिंपैथी पैदा करने का प्रयास किया है, जो कहीं से भी किसी भी प्रकार से हजम ही नहीं होता। एक ऐसा परिवार जो दूसरों को मार रहा है, काट रहा है, लीदर फेस जिसमें कोई इमोशंस ही नहीं है, उसके बारे में सिंपैथी पैदा करना, वो देखकर मुझे तो सच में हंसी ही आ रही थी, और क्या करे। तो मुझे तो सबसे मज़ा किया वही पार्ट लगा। उसके बाद में 2017 में लीदर फेस जो आई, उसमें लीदर फेस की ओरिजिन स्टोरी दिखाई है कि उसका बचपन कैसा था, युवावस्था कैसी थी वगैरह वगैरह। पर वो भी उस कहानी का तो कोई सेंस ही नहीं बनता। 2017 की लीदर फेस तो मैंने अपने जीवन में देखी हुई वर्स्ट, सबसे वर्स्ट फिल्म कहूँगा, सबसे घटिया एक्सपीरियंस था वो। कुछ कहानी में सेंस ही नहीं था। अगर आप देखेंगे ना 2017 की लीदर फेस को, भाई 15 मिनट से ज़्यादा वो फिल्म आपको देखी नहीं जाएगी। क्या चल रहा है, क्या चल रहा है, क्यों चल रहा है, कुछ कुछ सेंस ही नहीं बनता। और स्वाभाविक सी बात है, वो फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप हुई थी, क्रिटिक्स हो, ऑडियंस हो, सभी ने उसको नकार दिया था। तो उसके बाद फिर से जो उन्होंने एक प्रकार से इस कहानी को फिर से कंटिन्यू करने का प्रयास किया था, फिर से वो बंद हो गया। और फिर अभी Netflix ने फिर से इसके राइट्स खरीद लिए और फिर से वो इस कहानी को शुरू कर रहे हैं। और इस बार फिर से वो रिबूट नहीं कर रहे हैं, 1974 की कहानी को ही वो यहाँ पर कंटिन्यू कर रहे हैं। 1974 के बाद की 48 वर्ष बाद की कहानी उन्होंने यहाँ पर दिखाई है, लगभग 48 या 50 वर्ष बाद की। और यहाँ पर 2022 में अभी ये जो फिल्म रिलीज़ हुई है, इसमें ये दिखाया है कि एक कुछ यंगस्टर्स, कुछ यंग एंटरप्रेन्योर्स का ग्रुप इस Texas के गांव में जाता है, जो काफ़ी लंबे समय से बस उसको छोड़ दिया है, खाली पड़ा हुआ है। तो वहाँ पर उसको रिनोवेट करने के लिए जा रहे हैं, कुछ नया पूरा वो बनाने के लिए जा रहे हैं इस गांव को, ये यंग एंटरप्रेन्योर्स। वहाँ जाने के बाद उन्हें पता चलता है कि भाई वो जो लीदर फेस है वो अभी भी जीवित जीवित है, उसकी माँ वगैरह के साथ में। और फिर उसके बाद में वो लीदर फेस सबको मारने लग जाता है। ये कुछ चार यंग एंटरप्रेन्योर्स हैं और इन्वेस्टर्स की एक पूरी बस भर के वहाँ पर आई हुई है। तो इन सबको ये लीदर फेस बस मारते जा रहा है, मारते जा रहा है। और मैंने जो आपको बताया था 1974 की फिल्म में एक बस लड़की बची थी, उसे अभी भी जीवित दिखाया है और वो लीदर फेस से बदला लेने के लिए फिर से इस गांव में आती है। तो ये 2022 की कहानी है। देखिए, ये कंसेप्ट अगर कहें स्लैशर फिल्म की दृष्टि से तो वो काफ़ी अच्छा था, पता नहीं पर इसको बाद में कभी भी ठीक तरीके से यूज़ नहीं किया गया। उन्नीस सौ चौहत्तर, छियासी, नब्बे, पंचानवे में जो चार फिल्में हैं, चलो उस समय तो ढंग से वो यूज़ नहीं कर पाए। मैंने जो दूसरी फिल्म देखी 1986 वाली, आ, वो एक प्रकार से हॉरर कॉमेडी की तरह उन्होंने बना दिया था। 1974 की जो फिल्म थी वो एक डॉक्यूमेंट्री टाइप थी, उसमें कोई ज़्यादा वायलेंस नहीं है, डायरेक्टली खून खराबा उन्होंने नहीं दिखाया है। हाँ, काटने वाले जो सीन है, मतलब ऐसा दिखाया है कि वो काटने के लिए जा रहा है, पर सीन वहाँ कट हो जाता है। उसके बाद में बस खून के छींटे वगैरह उड़ते हुए उन्होंने दिखाए हैं, डायरेक्टली काटते हुए नहीं दिखाया। पर उसके बाद जो 1986 वाली फिल्म है उसमें थोड़ा वायलेंस उन्होंने ज़्यादा दिखाया है, पर वो एक हॉरर कॉमेडी की तरह थी लिटरली। पर बाद में कहा जाता है कि उस समय बॉक्स ऑफिस पर तो वो कुछ खास सक्सेसफुल नहीं हो पाई थी, पर बाद में लोगों ने उसको पसंद किया है। तो वो दोनों ही फिल्में इस पूरी सीरीज़ की सबसे सक्सेसफुल उनको कहा जाता है, चौहत्तर और छियासी वाली। वैसे मुझे तो वो छियासी वाली भी कुछ खास ऐसे नहीं लगी, जैसे कि हॉरर कॉमेडी की तरह एक टाइम पास के लिए देखना चाहे कोई तो देख सकता है। बस एक 1974 की फिल्म है वो सच में उसमें हॉरर भी है, थ्रिल भी है, वो डराती भी है, चौंकाती भी है हमें, कई जगहों पर बिल्कुल शॉक हो जाते हैं हम वो देखकर, कुछ सीन्स ऐसे हैं। तो हाँ, एक वही एक फिल्म प्रॉपर बनी हुई मुझे लगती है इस पूरे नौ फिल्मों में से 1974 की। और एक इतना अच्छा कंसेप्ट, लीदर फेस, एक लीजेंडरी विलन उसको कहा जाता है, सबसे बढ़िया विलन, उसको कोई भी बाद में ढंग से मेरे अनुसार तो यूज़ नहीं कर पाया। और अभी भी Netflix ने फिर से उन्होंने उसको स्टार तो किया है, पर कुछ उतना प्रॉपर मुझे अभी भी ठीक है, अच्छी फिल्म दिखने में अच्छी थी, टेक्निकली अच्छी बनी हुई थी, पर सेकंड हाफ में आकर काफ़ी उन्होंने गुड़ गोबर कर दिया, कचरा, मतलब कई मतलब आ, कई सीन्स ऐसे थे जहाँ पर लीदर फेस को आसानी से मारा जा सकता था, या बस उसको अधमरा छोड़ के वो कैरेक्टर्स जो मुख्य पात्र है वो लीदर फेस को अधमरा छोड़ रहे हैं और उसके बाद में एक दूसरे के गले मिल रहे हैं, रो रहे हैं वगैरह वगैरह। भाई वो ऐसा कैरेक्टर है, अभी तक मरा नहीं है, तुम उसको अधमरा क्यों छोड़ रहे हो? तो वो तुम्हारे सामने बेहोश है तो पूरा काट दो ना उसको, मार दो, एक बार का खत्म कर दो, पर नहीं, इन कैरेक्टर्स को उसको अधमरा छोड़ना है। उसके बाद भी एंडिंग में हम देखते हैं वो जो मुख्य पात्र है वो कई सारे ऐसे बेवकूफ़ी भरे निर्णय लेते हैं, तो वो देखकर सच में थोड़ा सा वो इरिटेट करते हैं वो सीन्स। ढंग से चल रही थी लगभग आधी तक तो Netflix की ये 2022 की फिल्म भी अच्छी चल रही थी, पर सेकंड हाफ में जाकर सब उन्होंने कचरा कर दिया है। आ, देखते हैं अब अगली फिल्म अगर Netflix इसकी लाता है तो अगर वो कुछ नया करने का प्रयास करते हैं तो बढ़िया होगा, पर 2022 की ये फिल्म भी थोड़ी बहुत तो सेकंड हाफ में तो निराशी करती है हमें, पर, पर दिखने में अच्छी थी, काफ़ी सारा वायलेंस था, बहुत सारा वायलेंस था, डायरेक्टली कई सारे सर कटते हुए वगैरह वगैरह, खून खराबा उन्होंने दिखाया है। तो वो अगर कोई देखना चाहता है तो बिल्कुल Netflix की ये फिल्म देख सकता है। पर अगर कोई प्रॉपर ऐसा स्लैशर फिल्म का एक्सपीरियंस चाहिए तो बिना खून खराबे के भी किस प्रकार से हमें डराया जा सकता है, थ्रिल किया जा सकता है, वो 1974 की फिल्म को देखकर हम समझ सकते हैं। तो ये था लगभग मेरा इस सीरीज़ की पांच फिल्में देखने का पूरा ओवरऑल एक्सपीरियंस। चार फिल्में अभी देखना बाकी है और पता नहीं इसके बाद शायद मैं कभी देखूंगा भी नहीं, <laughs> यही ये जो पांच फिल्में देख ली वही बहुत हो गया। बाकी दोस्तों मैं 1974 की Texas Chainsaw Massacre को दूंगा nine out of ten stars.
और छियासी की फिल्म को मैं क्या रेटिंग दूँ, मतलब ठीक थी, एक हॉरर कॉमेडी की तरह अगर, अगर आप देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। मैं उसे दूंगा seven out of ten stars उन्नीस सौ छियासी के Texas Chainsaw Massacre को। उसके बाद में जो 2013 में आई हुई Texas Chainsaw थ्री डी है, उसे तो मैं डेफिनेटली ज़ीरो स्टार्स दूंगा। लीदरफेस और सॉयर फैमिली के प्रति जो सिंपैथी पैदा करने का प्रयास किया वो वर्स्ट था। उससे भी वर्स्ट ये था कि जो पुलिस डिपार्टमेंट है या जो लोग हैं जिन्होंने इस सॉयर फैमिली को ख़त्म किया था, उनको बिल्कुल दरिंदों की तरह दिखाया है और उन पुलिस वालों के मारने को सेलिब्रेट किया है। <laughs> मतलब जो पुलिस वाले रक्षा कर रहे थे इस सॉयर फैमिली से दूसरों की, उनको विलन बना दिया है। क्या मजाक था। आ, मेरे को लगता है मतलब जो भी बॉक्स ऑफिस पर थोड़े बहुत उस फिल्म ने पैसे कमाए होंगे वो अलेक्जेंडर रॉड्रिगो के कारण कमाए होंगे, बाकी तो टॉर्चर थी वो film Texas Chainsaw three D, zero stars. उसके बाद में लीदर फेस को भी मैं ज़ीरो स्टार्स ही दूंगा। कहानी में कोई सर पैर ही नहीं था, कहीं से भी कुछ भी चलते जा रहा है सीरियसली। और फिर आती है हमारी Netflix की 2022 की Texas Chainsaw Massacre, उसे मैं दूंगा six out of ten stars. देखने में अच्छी थी, वायलेंस भी काफ़ी सारा था। देखते हैं अब Netflix आगे इसके साथ क्या करता है। आ, बाकी पेरेंटल गाइडेंस की इसमें तो कोई आवश्यकता है ही नहीं, भाई ढेर सारा खून खराबा है और क्या क्या नहीं है। आ, बाकी दोस्तों आपने अगर इस Film Series को देखा है, कितनी फिल्मों को देखा है, आपको वो फिल्में कैसी लगी, आप कितनी रेटिंग देंगे, मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।